हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज यहाँ पे मैं आपको बहुत ही प्यारा सा 34 इंच की ब्लाउज़ की कटिंग और stitching बताऊंगी। तो यहाँ पे ये हमारे पास अस्तर है और ये हमारे पास मेन फैब्रिक है। तो इसी से मिला के यहाँ पे मैं ब्लाउज़ बनाना स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं अस्तर को खोल लूँगी क्योंकि सारी मार्किंग मुझे इस अस्तर पे ही करनी है। तो और यहाँ पे देखिए जो पीछे का पार्ट है वो मैं छोटा लूँगी। यहाँ पे देखिए दो इंच, तो टोटल ब्लाउज यहाँ पे हमें चौदह इंच का ही रखना है। तो यहाँ पे हम बढ़ा के उसे पंद्रह इंच ले लेते हैं, ठीक है, जो पीछे का पार्ट है। और एक पार्ट यहाँ पे मैं जो फ्रंट पार्ट है वो मैं यहाँ पे दो इंच को ज़्यादा ले लूँगी। जैसे पंद्रह पीछे का लिया है तो यहाँ पे आगे का जो सत्रह इंच का ले लूँगी, सेवनटीन का। तो अभी इस तरह से मैंने इसे यहाँ पे फोर फोल्ड कर लिया है। फोर फोल्ड करने के बाद में आपकी जितनी भी चेस्ट है, जैसे आप यहाँ पे मैं थर्टी फोर इंच का बना रही हूँ तो मैं यहाँ पे ग्यारह इंच की चौड़ाई ले रही हूँ और यहाँ पे लंबाई मैंने सत्रह इंच की ली है फ्रंट की, ठीक है। अभी यहाँ पे मैं इसकी चेस्ट पे निशान बनाऊंगी। शोल्डर को मैं यहाँ पे छः इंच का ले लूँगी और इसके आर्म होल है वो मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच की ले लूँगी, ठीक है, इस तरह से। और इसकी चेस्ट की फिटिंग है वो मैं साढ़े आठ इंच का निशान लगाऊंगी और इसी लाइन को मैं ऐसे सीधा कर लूँगी। दो इंच पे मैं कर दूँगी क्योंकि सबसे पहले हमें फ्रंट पार्ट का ही निशान लगाना होता है, बाद में हमें छांट देना होता है। तो अब यहाँ पे गले को मैंने ढाई इंच पे लगाया है और लंबाई यहाँ पे मैंने सात इंच की दी है। गले की जो लंबाई रहती है मैक्सिमम सात इंच की रहती है, ठीक है। अगर कोई ज़्यादा हाइटेड है या ज़्यादा थोड़ा सा मतलब हेल्दी है तो आप वहाँ पे साढ़े सात ले सकती हैं, लेकिन गले की जो मैक्सिमम लंबाई रहती है वो हम सात इंच ही लेते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने नीचे कर्व दे दिया है, इतना हमारा सिलाई में जाएगा। अब इसके बाद में यहाँ पे मैं प्रॉपर मार्किंग करूँगी। तो यहाँ पे हमारा जो ब्लाउज़ की लंबाई है वो चौदह इंच की रहेगी, तो मैंने यहाँ पे चौदह इंच में निशान बना लिया है, ठीक है। प्रॉपर हमारी हाइट इतनी ही रहेगी। साढ़े तीन इंच पे मैंने यहाँ पे एक निशान बनाया है और ये दस इंच पे मैंने यहाँ पे जो टक्स के पॉइंट है वो निकाल ली है। और ये देखिए यहाँ पे तेरह इंच पे मैं एक निशान बनाऊंगी। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मैं अपनी क्रॉस पट्टी लगाऊंगी, ठीक है। इस तरह से मैंने यहाँ पे हाफ इंच को ऊपर को इस तरह से कर दिया है। अब ये बीच की जो लाइन है वो मैं कुछ कट नहीं करूँगी, वो लाइन अभी यहाँ पे मैं ख़त्म कर देती हूँ। सोच लो वो लाइन है ही नहीं। अभी यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे मैंने अपना जो एक जो फोर टक का ब्लाउज बना रही हूँ, तो ये देखिए दो दो इंच के गैप से मैं यहाँ पे चारों टक्स लगा दूँगी। देखिए इस तरह से दो दो इंच का गैप बहुत ज़रूरी है। अगर आप ज़्यादा पास में ले आएंगे तो एकदम वो कॉर्नर निकल जाएगा, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा वो। तो अभी यहाँ पे देखिए फ्रंट में हमें छाँट देना है, कितना छाँट देना है तो अगर आपको ऐसा समझ नहीं आता तो आप गले से साढ़े छः इंच पे निशान लगाइएगा और वहाँ से इस तरह से कर्व दे दीजिए। इस तरह से अगर आप कर्व का मतलब ये छाँट देंगे तो आपका जो गला है वो इधर उधर को नहीं भागेगा, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ पे कटिंग करेंगे तो कटिंग पीछे से ही करेंगे, ध्यान रखना है इस बात का, नहीं तो गलती से अगर पूरा अगर आपने छाँट वाला कटिंग कर दिया तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, पीछे से टाइट होगा, खींचेगा ब्लाउज, ठीक है। सब सबसे पहले मैंने यहाँ पे इसे कट कर लिया है और कट करने के बाद में अभी हमें दोनों पार्ट को अलग अलग कर देना है इस तरह से।
अब इसके बाद में देखिए यहाँ पे मुझे जो बैक पार्ट है साइड कर देना है और जो फ्रंट पार्ट है वो मुझे यहाँ पे इसमें छाँट देना है। अभी क्रॉस पट्टी निकालनी है, गला कट करना है। तो अभी यहाँ पे सबसे पहले मैं क्रॉस पट्टी निकालूंगी। क्रॉस पट्टी यहाँ पे आराम से हमारी जो चार इंच की चौड़ाई के साथ तैयार हो जाती है। अभी यहाँ पे गोल गला करना है। अगर आप यहाँ पे कोई दूसरा गला बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं यहाँ पे आराम से कट करके। और यहाँ पे अभी हमें इस तरह से यहाँ पे छाँट दे देना है, ठीक है। ये देखिए हमारे यहाँ पे फ्रंट पार्ट बहुत ही प्यारा से कट के तैयार हो गया और यहाँ पे ये हमारा बैक पार्ट है। अभी जो बचे हुए कपड़ा है हमारे पास, ये देखिए इससे इससे मैं अपनी इससे स्लीव्स बनाऊंगी। तो आप चाहें तो यहाँ तो छोटी स्लीव्स लगा सकती हैं, अगर आप चाहें यहाँ तो बड़ी स्लीव्स लगा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कपड़े को इस तरह से फोर फोल्ड करके रखा है और हाइट मैंने यहाँ पे ले ली है, लेकिन हाइट यहाँ पे पूरी नहीं हो रही है। तो मैं क्या करूँगी, नीचे से कपड़ा जोड़ दूँगी, बट ऊपर से मैं यहाँ पे प्रॉपर इसकी कटिंग करूँगी। देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने सीधा किया है, यहाँ से ढाई इंच पे निशान बना के एक लाइन सीधी कर ली है। सीधी करने के बाद में यहाँ पे मैंने चार इंच पे निशान बनाया है और यहाँ से ये देखिए यहाँ पे जितने आपके शोल्डर होते हैं, जैसे मैंने छः इंच के शोल्डर लिए थे, तो शोल्डर के बाद में यहाँ पे मुझे वापस से साढ़े तीन इंच और चाहिए, ठीक है। तो इतना कपड़ा मुझे यहाँ पे चाहिए, तो इसके लिए मैं ये कपड़ा यहाँ पे ऐड कर लूँगी। देखिए इस तरह से, और यहाँ पे इस, इस तरह से निशान हमने बना लिया है और अभी यहाँ पे ऊपर से मैं कर दूँगी और नीचे से हमारी गुलाई है ग्यारह इंच, तो मैंने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच पे निशान बना लिया है। तो मैं यहाँ पे इस तरह से आर्म होल को माप लूँगी, देखिए इस तरह से, और मापने के बाद में इस तरह से यहाँ पे देखूँगी कि मुझे कितना कपड़ा यहाँ पे ऐड करना है। तो ये बराबर हो रहा है क्योंकि जब भी आप शोल्डर जितने भी लेते हैं, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे छः इंच शोल्डर लिए तो मैंने यहाँ पे साढ़े तीन इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। तो इससे हमारा जो बाजू का जो कपड़ा रहेगा साइड से ना तो छोटा होगा और ना ही बड़ा होगा, एकदम प्रॉपर तरीके से रहेगा। अभी इस तरह से देखिए मुझे बाजू को कट कर लेना है। बहुत ही आसान तरीके से हमारी बाजू कट के तैयार हो जाती है और बहुत ही फिटिंग के साथ। तो यहाँ पे देखिए कपड़े को इस तरह से हमें टू फोल्ड करके दोनों साइड में जोड़ लेना है। वो कपड़ा दिखता नहीं है, साइड में रहता है, ठीक है। अभी यहाँ पे हमने सब कुछ कट कर लिया है, बाजू वगैरह फ्रंट और बैक। अभी देखिए यहाँ पे जो हमारे स्लीव्स है, तो मैं यहाँ पे ये जो डिज़ाइन है कढ़ाई वाली वो इस पर रखूँगी और इस तरह से कट कर लूँगी। स्लीव्स हमारी छोटी है लेकिन हमने बाजू को फुल कट किया है, ठीक है। नीचे से हमें अस्तर में कपड़ा जोड़ लेंगे। अभी इसको इस तरह से सीधे सीधे फूल के साथ इस तरह से रखेंगे और इसे ऐसे कट कर लेंगे। फ्रंट को भी कट कर लिया, बैक को भी कट कर लिया और क्रॉस पट्टी को भी हमने यहाँ पे कट कर लिया। इस तरह से हमने यहाँ पे फुल ब्लाउज को कटिंग कर लिया। तो चलिए अब इसे सिलना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैं इसका फ्रंट पार्ट जोड़ूंगी।
तो इसके लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले इसे इस तरह से सीधा रखूँगी और इसके ऊपर मैं ये गला रखूँगी। मुझे ये फ्रंट ओपन ही करना है, तो लेकिन सबसे पहले मुझे क्या करना है, पहले मुझे यहाँ पे इसे जोड़ के अच्छे से इसका गला बना लेना है, ठीक है। तो, तो किनारे किनारे पे इस तरह से सिलाई लगाऊंगी और इसको सेट करने के लिए मैंने पिन लगा दी है ताकि कपड़ा और अस्तर इधर उधर ना हो। वैसे ये मोटा कपड़ा इधर उधर होगा नहीं, जब प्रॉब्लम आती है जब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कपड़ा होता है या फिर सिल्क में होता है। तो इस तरह से मैंने सिलाई लगा दी है और अभी सारे पिन निकाल लूँगी और जो बीच का कपड़ा है वो इस तरह से कट कर दूँगी। कट करने के बाद में इसे हम पलट देंगे इस तरह से। अगर आपको गुलाई में थोड़ा सा वो देखिए तो आप यहाँ पे एक दो छोटे छोटे कट लगाइए सिर्फ गुलाई में ही, वो भी सिलाई बचाते हुए। और इस तरह से इस तरह से यहाँ पे देखिए सीधा कर देना है मुझे। सीधा करने के बाद में अच्छे से इसके ऊपर एक सिलाई लगा देनी है, नहीं तो यहाँ पे प्रेस कर देनी है आपको। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से सिलाई को कंप्लीट कर लिया है और अभी यहाँ पे मुझे इसके चारों तरफ एक सिलाई लगानी है ताकि हमारा अस्तर और कपड़ा अच्छे से आपस में सेट हो जाए। और एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे। कट करने के बाद हम बीच से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में यहाँ पे हम बीच से ऐसे खोल देंगे। और यहाँ पे जो हमारे एक पार्ट में देखिए यहाँ पे अच्छे से टक्स पॉइंट लगे हुए हैं और हम दूसरे साइड में भी इसे अच्छे से छाप देंगे इस तरह से। और क्योंकि यहाँ पे आसानी होती है क्योंकि एक जैसे लगते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे दूसरे साइड में सेम टू सेम इसके जो निशान है वो ले लिए हैं। और अभी यहाँ पे मैं जो हमने निशान लगाए हैं वैसे ही सेम सेम यहाँ पे देखिए इस तरह से प्लेट पकड़ते हुए जाएंगे और इस तरह से लगाते हुए जाएंगे। तो ऐसे ही हमने ये देखिए यहाँ पे चारों प्लेट्स अच्छे से लगा ली हैं। अब सेम ऐसे ही हम दूसरे पार्ट में भी सारे प्लेट लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आप दूसरे पार्ट में भी मैंने अच्छे से प्लेट लगा ली है। अभी यहाँ पे हम क्रॉस पट्टी लगाएंगे। तो क्रॉस पट्टी लगाने के लिए सबसे पहले जो हमारा अस्तर है उसे हमें नीचे रखना है और जो हमारा मेन फैब्रिक है उसे ऊपर रखना है इस तरह से। और यहाँ पे मुझे लगानी है सिलाई। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे हमारी जो सिलाई है अंदर की साइड हो जाएगी, दिखेगी भी नहीं बाहर को, चोर सिलाई हो जाएगी। तो अभी देखिए यहाँ पे मुझे ब्लाउज कितना लंबा रखना है, तो मैंने यहाँ पे साढ़े चौदह इंच पे एक निशान बनाया है और इस पट्टी को इस तरह से यहाँ पे हमें पलट देना है और यहाँ पे इस तरह से लगानी है सिलाई। तो यहाँ पे मोटे सिलाई लगानी है, बाद में आपको इसको निकाल के अच्छे से हेमिंग कर देना है। और यहाँ पे देखिए अभी जो आपको एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है इस तरह से कट करके फिनिशिंग कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा एक पार्ट तैयार हो गया है। दूसरे पार्ट में भी हमें ऐसे ही क्रॉस पट्टी लगा देनी है सेम।
तो यहाँ पे देखिए हमारे फ्रंट पार्ट दोनों तैयार हो गए हैं, बस पट्टियाँ बची हैं वो बाद में लगाऊंगी। सबसे पहले यहाँ पे मैं इसका जो बैक पार्ट है वो बनाऊंगी। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कैनवस पेपर लिया है और इसकी जो गले की चौड़ाई है वो मैं सवा दो इंच ले लूँगी नीचे से, और नीचे से मैं इसकी जो लंबाई है दस इंच की ले लूँगी। नीचे से चौड़ाई दूँगी मैं तीन इंच पे और इसे इस तरह से मिला दूँगी। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से। तो जब भी आप यहाँ पे जैसे किसी चौड़ा गला बनाए, जैसे आपने मैं यहाँ पे थर्टी टू या फोर इंच का अगर आप बना रहे हैं तो आप इतना ही यहाँ पे फैलाव दीजिए। जैसे कि आप फोर्टी इंच का बना रहे हैं या फिर फोर्टी फाइव का बना रहे हैं तो आप उसमें ग्यारह इंच का गला रखिएगा और चौड़ाई ढाई इंच का रखिएगा, तो आपका जो गला एकदम परफेक्ट बनता है। क्योंकि अगर हम दुबले पतले इंसान को बड़ा गला बना देंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा अजीब लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये गला एकदम परफेक्ट है थर्टी टू या फोर के लिए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से मंदिर शेप दिया है। अब इसे हम कट कर लेंगे अच्छे से एक इंच की पट्टी के साथ। अभी यहाँ का जो अंदर का गला है उसे भी हमें ऐसे कट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने गले की पट्टी कट कर ली है। अभी इसे हमें अपने अस्तर के ऊपर चिपका देना है। तो बीच से हमें निशान बनाना है और यहाँ से रखना है और यहाँ पे प्रेस कर देनी है अच्छे, ताकि जो हमारा गला है अच्छे से चिपक जाए। तो हमने प्रेस भी कर दी है और पीछे की साइड में हमने मेन फैब्रिक को सीधा करके रखा है और इसे मैंने ऊपर से रखा है। अभी इसे किनारे किनारे पे सिलाई लगाऊंगी। सिलाई हमें एक जैसी ही लगानी है, बिल्कुल भी टेढ़ी मेढ़ी नहीं करनी है इस तरह से। और ये देखिए यहाँ पे सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। अभी बीच का कपड़ा है वो मुझे कट करके निकाल देना है। तो जब भी आप फ्रंट या बैक बनाएं तो डबल कपड़े का जैसा रहता है तो आप पिन ज़रूर लगा लीजिएगा, ठीक है। और अभी यहाँ पे मुझे इसे बीच का जो कपड़ा है वो मुझे ऐसे कट करके निकाल देना है। अब इन दोनों कपड़े में हमें जो हमारी फ्रंट की पट्टियाँ निकलेंगी वो निकल जाएंगी, क्योंकि ब्लाउज में उतना ही कपड़ा होता है। फिर जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा कपड़ा होता है वो अगर हम एक्स्ट्रा इधर उधर कर देते हैं तो फिर हमें प्रॉब्लम होती है सिलने में। किसी किसी कपड़े में तो बहुत ही ज़्यादा कम कपड़ा होता है। अब इसे हमें सीधा कर लेना है। सीधा करके पूरे गले पे अच्छे से सिलाई लगा देनी है, ये देखिए इस तरह से। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक और शेयर भी करिएगा।
अभी यहाँ पे मैंने मोटी सिलाई लगा दी है पूरे ब्लाउज पे और इसके बाद में जो इसका एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हमें कट करके निकाल देना है। अभी यहाँ पे मुझे पीछे के टक्स प्लेट पे निशान बनाना है तो बीच से निशान लगा के चार चार इंच पे मुझे निशान बना देना है यहाँ पे देखिए इस तरह से, और चौदह इंच की लंबाई रखनी है और इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए ऐसे टक प्लेट पकड़ते हुए और यहाँ पे हमें दोनों में अच्छे से प्लेट लगा देनी है और नीचे को हमें एक पट्टी लेनी है कॉटन की और उसे लगा के सिलाई करके नीचे से फिनिशिंग दे देनी है। इस तरह से पट्टी को टू फोल्ड करना है और करने के बाद में अच्छे से लगानी है सिलाई और वापस से मुझे पीछे की साइड में ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे मोटी सिलाई लगा देनी है। बाद में आप इसे हेमिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो बैक पार्ट था वो भी लगभग तैयार हो गया है। अभी मुझे क्या करना है, इसका जो फ्रंट पार्ट है वो मुझे जोड़ लेना है। इसके शोल्डर हैं आपस में अच्छे से जोड़ लेने हैं। यहाँ पे देखिए गले को मिलाना है, ठीक है। साइड में अगर बचता है तो वो हम गुलाई से कट कर सकते हैं, लेकिन गले को अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से दोनों साइड में डबल सिलाई लगा ली है। अभी ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा आपको दिखाई देता है आप इसे ऐसे कट करके गुलाई से निकाल सकते हैं। अभी यहाँ पे मैंने एक लेस ली है और इसे मैं फ्रंट से लेके और बैक तक पूरा लगा दूँगी अच्छे से। तो ये ध्यान रखना है, कॉर्नर वगैरह अच्छे से बनाना है, तभी हमें जो हमने पीछे गला बनाया है वो बाहर निकल के आएगा। तो ये देखिए हमने पूरे गले पे अच्छे से लेस लगा दी है। आप यहाँ पे अपनी पसंद से लगा सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे जो बूटे दिए हैं उन्हीं से मैचिंग मिलती हुई लेस लगाई है। अभी यहाँ पे ये कॉटन की पट्टी है, एक हमारे पास मेन फैब्रिक की पट्टी है। दोनों पट्टियों को मैं यहाँ पे फ्रंट और बैक में लगा दूँगी। तो ये देखिए कॉटन की पट्टी हमें इस तरह से रखनी है और ऐसे यहाँ पे लगाते हुए और इसे अंदर की साइड में फोल्ड कर देना है। देखिए इस तरह से इस पर हम अपने हुक लगाएंगे और इस पट्टी को हम हमेशा राइट साइड में लगाते हैं। अभी यहाँ पे हम कांच की पट्टी लगाएंगे और कांच की पट्टी हम हमेशा लेफ़्ट साइड में लगाते हैं। तो इसे हम थोड़ा चौड़ा कट करते हैं क्योंकि इसको हमें एक इंच बाहर को निकालना होता है। जो हुक की पट्टी होती है वो हम हमेशा एक इंच की या सवा इंच की कट करते हैं क्योंकि हम उसे अंदर फोल्ड कर देते हैं। और इसे हम तीन इंच की अगर कट करेंगे तो अच्छे से हमारी पट्टी बाहर को निकल के आती है और पीछे की साइड में भी अच्छे से फोल्ड हो जाती है। ये देखिए यहाँ पे हमारी पट्टी अच्छी लग के तैयार हो गई है दोनों साइड की। अगर आप इसे स्लीवलेस बनाना चाहते हैं तो आ, साइड में पाइपिंग लगा के छोड़ सकते हैं, बट यहाँ पे मैं ये स्लीव्स लगाऊंगी।
अभी यहाँ पे मैं स्लीव्स को अटैच करूँगी, सबसे पहले बीच से कट कर लूँगी और यहाँ पे इसके ऊपर मैं रखूँगी अस्तर इस तरह से। और यहाँ पे देखिए ये हमारी पट्टी थोड़ी छोटी पड़ रही है तो मुझे यहाँ पे पट्टी अटैच करनी है। तो जितनी भी आपकी छोटी पड़ रही है आप यहाँ पे एक पट्टी अटैच कर लीजिएगा इस तरह से। देखिए मैंने यहाँ पे करीब डेढ़ इंच की पट्टी जोड़ ली है, उतनी कम पड़ रही थी। और इस तरह से छांट के सीधा कर देंगे यहाँ पे। अभी यहाँ पे मैं सिलाई करूँगी क्योंकि ये प्रॉपर हो गई है। इसे ऐसा रखूँगी और यहाँ पे किनारे पे लगाऊँगी सिलाई और इसे पलट दूँगी। पलटने के बाद मैं यहाँ पे देखिए एक सिलाई लगा दूँगी ऊपर से इस तरह से, और जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देना है। अभी यहाँ से बीच से लगाऊंगी निशान इस तरह से और यहाँ से लगाऊंगी सिलाई। अगर आपको लगता है कि साइड में कपड़ा कम पड़ रहा है, ज़्यादा पड़ रहा है, तो आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं, साइड में जोड़ भी सकते हैं क्योंकि अंदर की साइड में दिखता नहीं है। अभी यहाँ पे मैंने इस तरह से अपनी स्लीव जोड़ ली है और साइड में देखिए यहाँ पे इस तरह से डबल सिलाई भी दे दी है। अभी एक्स्ट्रा कपड़ा ऐसे कट करके निकाल देना है और यहाँ पे बाजू में फिटिंग देनी है। साढ़े पाँच इंच की यहाँ पे मैंने नीचे गुलाई है, यानी कि ग्यारह इंच की, और साढ़े आठ की हमारी चेस्ट की है और नीचे की यहाँ पे देखिए साढ़े सात की। तो इस तरह से मैंने फिटिंग दे दी है और एक बाजू अटैच कर दी। ऐसे ही मैं यहाँ पे इसकी दूसरी बाजू भी अटैच कर लूँगी सेम। तो ये देखिए हमने यहाँ पे दोनों बाजू अटैच कर ली हैं। अभी यहाँ पे मैं डोरी बना दूँगी और इसके लटकन बना दूँगी। आप चाहें तो यहाँ पे रेडीमेड लटकन भी खरीद सकते हैं। तो इस तरह से जो मेरा ब्लाउज है बन के बहुत ही प्यारा सा तैयार हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपकी हमारी वीडियो, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आपको कुछ पूछना बताना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं एक ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।